अगर आपने भी किसी bank में खाता खुलवा रखा है तो यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रही है। आपको बता दें कि भारतीय रिजर्व bank की तरफ से हाल ही में एक बड़ा आदेश जारी किया गया है, जिसके अंतर्गत दोस्तों फ़ायदा मिलने जा रहा है और वहीं पाँच हज़ार रुपये तक का जुर्माना भी भरना पड़ेगा। अब यह जुर्माना किन्हें भरना पड़ेगा और फ़ायदा किन्हें होगा उसके बारे में हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। चाहे आपने भारतीय स्टेट bank में खाता खुलवा रखा है, यूनियन bank में खाता खुलवा रखा है या फिर Punjab national, H D F C bank में, किसी भी bank में, तो पूरा क्या मामला है चलिए जान लेते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। आपको बता दें कि देखिए अभी सभी व्यक्तियों के पास bank अकाउंट है, चाहे वे किसी भी bank में हो, लेकिन आपको बता दें कि हाल ही में RBI की तरफ से निर्देश जारी किए गए हैं। देखिए अगर आपने भी home loan लिया हुआ है या फिर किसी प्रकार का प्रॉपर्टी लोन लिया हुआ है तो भारतीय स्टेट bank द्वारा हाल ही में निर्देश जारी किए गए हैं, जिसके अंतर्गत 1 दिसंबर 2023 को नए नियम लागू होने जा रहे हैं। इन नियमों से ग्राहकों को ज़बरदस्त तोहफा भी मिलने वाला है, ज़बरदस्त लाभ भी होगा। अब यह जो जुर्माना लगेगा, यह जुर्माना किन्हें लगेगा उसके बारे में भी जान लीजिए। देखिए रिजर्व bank की तरफ से यह नियम ग्राहकों से शिकायत मिलने के बाद जारी किया गया है, क्योंकि ग्राहकों द्वारा शिकायत की गई है बैंकों को और वहीं RBI को ऐसी कई शिकायतें मिली हैं। ऐसे में लोन रिपेमेंट रिपेमेंट के बाद ग्राहकों को प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट्स के लिए महीने तक चक्कर लगाने पड़े हैं। अगर आपने भी home loan लिया हुआ है या फिर प्रॉपर्टी लोन लिया हुआ है तो अब से आपको बड़ी राहत मिलने वाली है। देखिए कुछ मामलों में bank की तरह यानी कि bank की तरफ से प्रॉपर्टी के कागजात गुम होने की भी बात कही गई है। वहीं bank की इस तरह इस तरफ की लापरवाही को देखते हुए रिजर्व bank की तरफ से यह आदेश जारी किए गए हैं। अब क्या आदेश जारी किए गए हैं यहाँ पर आप जान लीजिए। देखिए आपको बता दें कि जब कोई व्यक्ति home loan या किसी तरह का प्रॉपर्टी लोन लेता है तो bank अपने पास संपत्ति के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स रख लेती है। अब दोस्तों यहाँ पर क्या नियम लगने वाला है या फिर क्या जुर्माना लगने वाला है वह आप यहाँ पर जान लीजिए। देखिए दोस्तों अगर आपने किसी bank या फिर एनबीएफसी से home loan ले रखा है तो यह खबर दोस्तों आपके लिए बहुत काम की है। देखिए RBI के आदेश के बाद 1 दिसंबर 2023 से प्रॉपर्टी लोन से जुड़ा नया नियम लागू होने वाला है। और यह नियम ये है कि इस नियम के अनुसार अपने इस नियम के अनुसार आपने प्रॉपर्टी पर किसी प्रकार का भी लोन लिया है तो उसे चुकाने के 30 दिन के अंदर संपत्ति के कागजात ग्राहकों को लौटाने होंगे। यह bank से कहा गया है दोस्तों कि अगर bank 30 दिन के अंदर ग्राहकों के जो भी संपत्ति है, जो भी प्रॉपर्टी है, अगर उसके कागजात नहीं लौटा लौटाते हैं तो उन्हें भारी जुर्माना चुकाना पड़ेगा, बैंकों को भारी जुर्माना चुकाना पड़ेगा। अब यहाँ पर दोस्तों अगर bank की तरफ से ऐसा नहीं किया जाता है तो ग्राहक को रोजाना के पाँच हज़ार रुपये का ग्राहक को रोजाना पाँच हज़ार रुपये का जो जुर्माना है वह देना होगा। यानी कि अगर ग्राहक को तीस दिन के अंदर bank कागजात नहीं लौटाता है तो bank ग्राहक को जुर्माना देगा। यह लाभ ग्राहक को मिलने वाला है। तो यह नियम 1 दिसंबर 2023 से लागू होने जा रहा है। अगर आपने भी किसी प्रकार का लोन लिया हुआ है, home loan लिया हुआ है या फिर किसी प्रॉपर्टी पर लोन लिया हुआ है और आप अपना सारा जो कर्ज है वह चुका देते हैं और उसके बाद भी 30 दिन के बाद तक आपको आपके कागजात नहीं मिलते हैं तो फिर दोस्तों bank आपको प्रतिदिन पाँच हज़ार रुपये देगा। यह RBI की तरफ से निर्देश जारी किए गए हैं। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं, चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।